नमस्कार, आप देख रहे हैं LiveciTies और मैं हूं आपके साथ साहेब अली। बिहार में ठंड काफी कहर मचा रही है। आपको बता दें कि कहर इस कदर है कि सड़कों पर आग जलाते हुए लोग आपको मिल जाएंगे। किकुर किकुर कर लोग बैठे हुए हैं सड़कों के ऊपर और खास करके जब लोग सड़क पर निकल रहे हैं, घर से बाहर निकल रहे हैं, तो कनकनाती हवा उनको अंदर तक छेद दे रही है। और इसी ठंड के बीच में मौसम विभाग का अलर्ट भी जारी किया गया है। कहा गया है कि Cold Wave और शीतलहर जो है वो लगातार अभी जारी रहेगी, आपको राहत नहीं मिल सकती है। आपको बता दें कि बिहार में इस बार की ठंड ने सारे रिकॉर्ड को फेल कर दिया है। थोड़ी देर से आई है लेकिन लगातार कहर बरपा रही है। बता दें कि इसको लेकर मौसम विभाग ने भी अलर्ट जारी कर दिया है। मौसम विभाग के अनुसार राजधानी पटना का तापमान 6.5 डिग्री रिकॉर्ड किया गया है। वहीं आज यानी कि शुक्रवार के दिन भी मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है। दरअसल इस बढ़ती ठंड का कारण जम्मू कश्मीर से आ रही बर्फीली हवा है। जम्मू कश्मीर में ज़बरदस्त बर्फबारी हो रही है और इस बर्फबारी के बीच में बिहार पर तगड़ा असर देखने को मिल रहा है। उत्तर प्रदेश में भी लगातार ठंड का कहर जारी है और बिहार के आसपास के राज्यों में भी ठंड का कहर जारी है। दरअसल जम्मू कश्मीर में जो बर्फबारी हो रही है उसका सीधा असर उत्तर बिहार पर पड़ रहा है। आपको बता दें, आपको बता दें कि इस बर्फीली हवा ने राजधानी समेत पटना के आसपास के इलाकों में कपकपी बढ़ा दी है। बात अगर बीते दिनों की कर ले तो जम्मू कश्मीर से पहुंचे कोल्ड फ्रंट के चलते न्यूनतम पारा 6.5 डिग्री तक गिरकर 7.6 डिग्री पर पहुंच गया। यही नहीं, और भी जिले का यही हाल है। पटना सहित कई जगहों पर Cold Wave के हालात बने रहने की संभावना जताई जा रही है। लोगों को ठंड से निजात नहीं मिलने वाली है। मौसम विभाग के अनुसार पछुआ हवा और कोहरा मिलकर तापमान को और घटाएंगे, तापमान बढ़ने नहीं देंगे। बिहार में सुबह होते ही कनकनी का एहसास हो रहा है, लोगों को ठंडी हवा की मार झेलनी पड़ रही है। वहीं शाम की बात करें तो आसमान में कोहरे भी छा जा रहे हैं और मौसम विभाग के अनुसार अभी ये सब जारी रहने वाला है। तो आप भी सचेत रहिए, सावधान रहिए, ठंड से बचिए। ठंड का एंजॉय करने में लोगों को बहुत मजा आता है, लेकिन जब ठंड लगती है तो नुकसान भी बहुत ज़्यादा होता है। आप LiveciTies के साथ बने रहिए। आपको बिहार समेत देश दुनिया की तमाम खबरों से लगातार अपडेट रख रहे हैं और बिहार के साथ साथ जो आसपास के राज्य हैं उनमें ठंड के कैसे हालात हैं हम उसको भी आपको बता रहे हैं। राजधानी पटना में कैसे हालात हैं हम उसके बारे में भी आपको जानकारी दे रहे हैं। बिहार के अन्य जिलों में ठंड को लेकर के किस तरह के इफेक्ट पड़ रहे हैं, लोग कितने ज़्यादा परेशान हो रहे हैं, हम उसके बारे में भी आपको बता रहे हैं। और सबसे ज़्यादा परेशानी होती है उन बच्चों को जो स्कूल जाने को मजबूर हैं। आप LiveciTies के साथ बने रहिए, हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करिए, Facebook पेज को लाइक करें और विस्तार से खबरों को पढ़ने के लिए livecities dot in पर जाएं। धन्यवाद।